तो स्वागत है आपका मेरे इस ऑल इन वन चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे 7th Pay Commission से रिलेटेड जो अभी लेटेस्ट अपडेट आ रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं जो थंबनेल में है कि जो भी 1 जनवरी 2000 बाद से जिन्होंने जॉब शुरू की है उनके लिए जो है गवर्नमेंट ने एक बहुत अच्छा जो है तोहफ़ा निकाला है। हम बात करेंगे कि जो भी अभी लेटेस्ट जो गवर्नमेंट का ऑर्डर आया है, और ये आप ऑर्डर जो है हर इम्पोर्टेंट न्यूज़ चैनल में देख सकते हैं, क्योंकि जो 1 जनवरी 2004 के बाद से जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए काफ़ी दिनों से वेट की जा रही थी। इसमें बहुत सारे टर्म्स एंड कंडीशंस भी हैं कि किस किस बेस पे कैसे कैसे ये इम्प्लीमेंट होगा, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इसको इम्प्लीमेंट किया गया है और ये जो है गवर्नमेंट की तरफ से ही ऑर्डर आया है। तो हम बात करेंगे कि इसमें क्या-क्या इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं और क्या-क्या चीज़ें जो है देखनी पड़ेंगी in order to implement this. तो 7th Pay Commission के अंडर जो है पूरा का पूरा इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया है। इसमें जो है जो पहले सर्विस रूल 1972 का था उसको भी बताया गया है। प्लस जैसा कि आप जानते हैं कि 2004 से पहले और 2004 के बाद में चेंजेस आए थे, तो उसके बारे में बताया गया है। तो हम बात करेंगे इस इन दोनों के बारे में। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आने वाले हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या है इस न्यूज़ में और क्या-क्या इसमें इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं। तो उसमें सबसे बड़ी चीज़ है कि अभी गवर्नमेंट की तरफ से ऑर्डर आया है और उसमें जो है जो जो पॉइंट्स मेंशन है वो आप देख सकते हैं। अभी मैंने अपने स्क्रीन पे खोल रखा है, इसमें क्या-क्या चीज़ें जो है इम्प्लीमेंटेड हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं ये है वो इम्पोर्टेंट न्यूज़ जो कि अभी सभी के सभी जो है जो central government employees हैं उनको जो है उनके लिए बेनिफिशियल है। आप देख सकते हैं कि सरकार ने हज़ारों कर्मचारियों को बड़ा तोहफा दिया है। ये सभी वो कर्मचारी हैं जिनकी नियुक्ति जो है 1 जनवरी 2000 से पहले आ गई थी, लेकिन उन्होंने नौकरी इसके बाद शुरू की। अल्टीमेटली जो पेंशन से रिलेटेड जो ये अपडेट है कि जिन्होंने जिनको जो है जिनकी नियुक्ति 1 जनवरी 2004 से पहले हो गई थी, लेकिन उनका जो आदेश जो आया था वो बाद में आया था, और ऐसे में पहले इन कर्मचारियों को सर्विस पेंशन पर रोक लगाकर नेशनल पेंशन स्कीम शामिल किया गया था उस टाइम पे। लेकिन अब जो है जो केंद्रीय कार्मिक लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय है, उन्होंने एक नया इम्पोर्टेंट जो ऑर्डर पास किया है और वो खासकर इन एम्प्लॉयज़ के लिए है जो कि 1 जनवरी 2004 से पहले उनकी नियुक्ति हो गई थी, लेकिन ऑर्डर बाद में आया था। तो पेंशन मामलों में राज्य मंत्री जो उन्होंने बताया है कि केंद्र के इस आदेश पर जो है कर्मचारियों को पेंशन प्रणाली के दायरे में लाया जाएगा। तो बहुत सारे लोग ऐसे थे जो कि इनकी नियुक्ति हो गई थी बट ऑर्डर बाद में आया था, तो उनको अभी एनपीएस में चल रहे थे। अब सीधे सीधे इनको जो है ओल्ड पेंशन स्कीम का बेनिफिट होगा। और इसमें आप देख सकते हैं कि 1 जनवरी 2000 से पहले जितनी भी नियुक्तियां थी उनको जो है इस चीज़ में लाया जाएगा और उनको जो भी ओल्ड पेंशन स्कीम के जो बेनिफिट थे, आप देख सकते हैं इसमें पूरा का पूरा क्लियर कट लिखा गया है कि गवर्नमेंट अब उन सब लोगों को शामिल कर रही है जो कि <clears throat> एनपीएस के दायरे में आ गए थे, लेकिन अब उनको जो क्या है कि ओल्ड पेंशन स्कीम का बेनिफिट मिलेगा। तो इससे काफ़ी लोगों को जो राहत मिलेगी जो कि इस चीज़ के लिए जो है जिनको वैलिड था उनका, लेकिन उनको नहीं दिया गया था। तो दोस्तों ये था 7th Pay Commission से रिलेटेड जो है आ, कुछ जो केंद्रीय कर्मचारी हैं उनके लिए अपडेट, जो कि इनकी नियुक्ति पहले हो गई थी लेकिन ऑर्डर बाद में आया था। लेकिन अभी भी खुशी की बात यह है कि उनको पूरा का पूरा शुरू से लेकर अभी तक का बेनिफिट जो ओल्ड पेंशन स्कीम का है वही मिलेगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.